This is Advocate Arpita Shukla. Welcome you all to your own channel Target for IQ. हम स्टार्ट करेंगे उत्तराखंड करंट अफेयर्स, ठीक है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, India's highest altitude herbal garden with 40 species of Himalayan herbs including some that are extremely rare and endangered had come up to a height of 11,000 feet in Mana village. देखिए, इंडिया का highest altitude herbal garden Mana village में स्टैब्लिश किया गया है। इसमें टोटल 40 तरीके के स्पेशीज़ देखने को मिलेंगे, जिसमें से कुछ रेयर होंगी और कुछ इंडेंजर्ड हो गई। और गार्डनर की गार्डन की जो टोटल हाइट होगी वो 11,000 फीट तक की हाइट है। जो माना गांव है, माना गांव इंडो चाइना बॉर्डर बॉर्डर का आखिरी गांव है। कहाँ क्या है, लास्ट है, लास्ट गांव है। और ये कहाँ है, ये चमोली डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। हमारा जो माना गांव है, माना गांव कहाँ है, चमोली डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जो उत्तराखंड गवर्नमेंट है, उत्तराखंड गवर्नमेंट ने बेनीताल गांव को एस्ट्रोनॉमी टूरिज्म के तौर पर डेवलप करने की कोशिश कर रही है, ठीक है। जो उत्तरा जो बेनीताल गांव है वहाँ पर क्या उत्तराखंड गवर्नमेंट ने कोशिश करी है कि वहाँ पे एस्ट्रोनॉमी टूरिज्म के तौर पर वो डेवलप कर के तौर पर डेवलप किया जाए। और ये प्लेस 2500 मीटर की ऊंचाई पर बसा हुआ है, ठीक है। ये कहाँ है, ये नैनीताल में है। क्वेश्चन आए कि ये बेनीताल विलेज कहाँ है, तो आंसर होगा ये नैनीताल विलेज में है। और किस गांव में एस्ट्रोनॉमी टूरिज्म स्पॉट की कोशिश करी गई है, वो है बेनीताल विलेज। कहाँ है वो, नैनीताल में है, ठीक है। इस गांव में ज़्यादा लाइट की, देखिए इस ये जो गांव है बेनीताल विलेज, यहाँ पे ज़्यादा लाइट का यूज़ नहीं है होता, तो जिसकी वजह से यहाँ पर ह्यूमन हैबिटेशन ज़्यादा नहीं है और जिसकी वजह से वहाँ पे डिस्टर्बेंस भी नहीं होगा। तो उस हिसाब से वहाँ पे जो ये जो स्पॉट है एस्ट्रोनॉमी टूरिज्म स्पॉट, वहाँ पे क्या करा जाएगा, खोला जाएगा, तो वहाँ पे क्या होगा, उस डेवलप किया जाएगा, तो वो बेस्ट रहेगा। क्योंकि जब वहाँ पे ह्यूमन डिस्टर्बेंस ही नहीं है तो फिर वहाँ पे को, कोई भी जो अगर किसी चीज़, कोई फ्लावर्स के बारे में देखना है या किसी चीज़ के बारे में देखना है तो वहाँ पे हम बिना डिस्टर्बेंस के देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ऋषिकेश ऋषिकेश यमुनोत्री हाईवे अभी क्या है, रिसेंट न्यूज़ में था और इसको हम क्या कहते हैं, एन एच नाइन्टी फोर भी कहते हैं। यहाँ पे क्या है कि ये जो रिसेंट न्यूज़ इसलिए भी था क्योंकि जो यहाँ पे इस फ्लड आया, यहाँ पे क्या था, फ्लड आया था, जिसकी वजह से ये रोड पूरा ब्लॉक कर दिया गया, ब्लॉक हो गया था, तो इसलिए ये अभी रिसेंट न्यूज़ में था। और ऋषिकेश यमुना हाईवे को क्या कहा गया है, एन एच नाइन्टी फोर भी कहते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए, श्री पवनदीप राजन अनाउंस किए गए हैं उत्तराखंड के art tourism culture brand ambassador, और किसके द्वारा, पुष्कर सिंह धामी के द्वारा। देखिए, जो उत्तराखंड गवर्नमेंट है उसने, उन्होंने क्या करा, आर्ट टूरिज्म कल्चर के ब्रांड एम्बेसडर अनाउंस की कर दिया गया है श्री पवनदीप राजन को। और जो पवनदीप राजन थे वो क्या इंडियन आइडल में भी उन्होंने अभी रिसेंट जीता है, इंडियन आइडल जीता है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उत्तराखंड गवर्नमेंट, जो उत्तराखंड है फर्स्ट हाई कोर्ट बन गया, बन गया है, उत्तराखंड का फर्स्ट हाई कोर्ट बन गया है, जिसमें वर्चुअल हियरिंग को कम्प्लीटली स्ट्रक आउट कर दिया गया है। और बहुत सारी वर्चुअल हियरिंग, देखिए अब जो वर्चुअल हियरिंग की प्ली है सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग थी, पेंडिंग थी, इसके बावजूद भी जो उत्तराखंड, उत्तराखंड की हाई कोर्ट है उसने वर्चुअल हियरिंग को लेने से मना कर दिया गया है। बेशक सुप्रीम कोर्ट में वर्चुअल हियरिंग की प्ली अभी पेंडिंग थी, स्टिल जो उत्तराखंड हाई कोर्ट, उत्तराखंड का हाई कोर्ट है उसने वर्चुअल हियरिंग को लेने से मना कर दिया है। नेक्स्ट देखते हैं। देखिए लच्छीवाला नेचर पार्क जो है ना उत्तराखंड में, और वो रिनोवेट किया गया हुआ है 150 डेज़ के अंदर, ठीक है। कितने दिन के अंदर? 150 दिन के अंदर। और इसकी पूरी लागत रिनोवेट होने में टोटल 6 करोड़ आई है। कितनी आई है? 6 करोड़ आई है। देखिए क्वेश्चन आ सकता है कि लच्छीवाला नेशनल पार्क को डेवलप करने में कितने पैसे लगे हैं, तो कितना लगा है? 6 करोड़ की लागत आई है। यहाँ पर रिनोवेशन से जो राजा से जो राजाजी टाइगर रिजर्व है उसका भी टूरिज्म बढ़ेगा, ठीक है। और ये जो लच्छीवाला नेशनल पार्क है ये 1980 में इनोग्रेट हुआ था। कब हुआ था? 1980 में इनोग्रेट हुआ था लच्छीवाला नेशनल पार्क, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देहरादून और मसूरी एशिया का सेकंड लार्जेस्ट रोपवे बनेगा, जिसमें 15 से 18 मिनट में देहरादून से हम मसूरी को तक पहुँच सकते हैं। देखिए एशिया का अगर फर्स्ट रोपवे की बात करें, फर्स्ट लार्जेस्ट रोपवे की बात करें, वो कहाँ होगा? वो चाइना में होगा। और अगर सेकंड लार्जेस्ट रोपवे की बात करें जो अभी बनाया जाएगा वो कहाँ? देहरादून और मसूरी के बीच में बनाया जाएगा, जहाँ देहरादून से मसूरी में पहुँचने के लिए सिर्फ और सिर्फ 15 से 18 मिनट लगेंगे। और इसकी टोटल लेंथ होगी 5.5 किलोमीटर, ठीक है। कितनी होगी? 5.5 किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब बात करें वंदना कटारिया जी। देखिए जो वंदना कटारिया जी है उन्होंने टोक्यो ओलंपिक में हिस्ट्री क्रिएट की है हॉकी में हैट्रिक बनाकर, ठीक है। और जो वंदना कटारिया जी हैं उत्तराखंड के हरिद्वार डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती हैं। ये रेलवे डिपार्टमेंट में जॉब भी करती हैं और इन्होंने एक भी दिन प्रैक्टिस का मिस नहीं करा और एक अपनी ड्यूटी को इन्होंने एक भी दिन मिस नहीं करा है, इसलिए दो, ये दोबारा न्यूज़ में आई हैं। इनके हैट्रिक गर्ल के नाम से भी इनको क्या, इनको हैट्रिक गर्ल के नाम से भी जाना जाता है। देखिए क्वेश्चन आए अगर कि हैट्रिक, हैट्रिक गर्ल को के नाम से किसको जाना गया, तो आंसर आएगा वंदना कटारिया जी को हैट्रिक गर्ल के नाम से जाना गया है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। उत्तराखंड के सीएम जी ने कहा है कि प्लेयर्स का डेली अलाउंस 175 रुपीज़ से बढ़कर बढ़ाकर दो सौ पच्चीस रुपये कर दिया जाएगा, जिसके यूथ स्पोर्ट्स की तरफ अट्रैक्ट हो। जैसे देखिए उत्तराखंड गवर्नमेंट ने बहुत ही अच्छा डिसीजन लिया है। इसमें क्या है, वो क्या करेंगे, जो प्लेयर हैं जो अपना खेलना खेलना चाहते हैं वो क्या कर, उनका क्या होगा, एक सौ पच्चीस एक सौ पचहत्तर रुपये से बढ़ाकर उनका दो सौ पच्चीस रुपये दिया जाएगा, ठीक है, जिससे क्या यूथ का वहाँ उस स्पोर्ट्स की तरफ वो अट्रैक्ट हो। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा इनिशिएटिव दिया गया है कि मुख्यमंत्री खिलाड़ी अपग्रेडेशन स्कॉलरशिप हर साल दी जाएगी लड़के और लड़कियों को जो आठ से चौदह साल चौदह साल के अं, अंदर के हैं। देखिए क्या है कि अगर कोई भी आठ से पंद्रह साल का बच्चा अगर स्पोर्ट्स की तरफ जाता है, वो खेलना चाहता है या कुछ भी करना चाहता है और स्पोर्ट्स से रिलेटेड, तो उनको क्या करा जाएगा, उनको मुख्यमंत्री खिलाड़ी अपग्रेडेशन स्कॉलरशिप दी जाएगी। और उनकी एज कितनी होनी चाहिए बच्चों की, आठ से पंद्रह साल, सॉरी यहाँ पे चौदह साल होगा, ठीक है, यहाँ पे फोर्टीन ईयर्स होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब for the development of development of sports skill of women players, a women sports college will be established in Udham Singh Nagar of Uttarakhand. देखिए वुमेन प्लेयर के वुमेन वुमेन्स प्लेयर के डेवलपमेंट के लिए वुमेन स्पोर्ट कॉलेज इस्टेब्लिश किया जाएगा उधम सिंह नगर में, ठीक है, जिससे वुमेन्स को हर एक चीज़ की सेफ्टी हो और जो वुमेन्स है वो स्पोर्ट्स की तरफ आकर्षित हो, इसलिए उनकी और उनकी वुमेन्स प्लेयर की स्किल भी बढ़ा सके, इसलिए स्पोर्ट्स कॉलेज इस्टेब्लिश किया जाएगा उधम सिंह नगर में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। बात करते हैं national national disaster management authority और जो आईआईटी रुड़की है उन्होंने मिलकर एक ऐप डेवलप करी है जो क्या करेगी, वो बताएगी नेचुरल डिजास्टर के बारे में, जो नेचुरल डिजास्टर हो सकता है, ठीक है। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी और आईआईटी रुड़की क्या करेंगे, मिलकर उन्होंने ऐप डेवलप किया गया है जिससे यह पता चले चल सकता है कि नेचुरल डिजास्टर कब होगा और आने वाला है कि नहीं, इसका प्रिडिक्शन के बारे में पता कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, 300 मीटर लॉन्ग आर्टिफिशियल लेक बनेगी, कहाँ हुई है, मुंसियार में बनाई गई है जो पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में है। ये लेक 7000 फीट की ऊंचाई की है, कितनी की है, 7000 फीट ऊंचाई की है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उत्तराखंड गवर्नमेंट ने ने क्या करा, उत्तराखंड गवर्नमेंट ने सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस में वाईफाई सुविधा देने की बात की है कि जो भी गवर्नमेंट कॉलेजेस होंगे उनमें वाईफाई की सुविधा दी जाएगी और टोटल वन ज़ीरो टोटल एक सौ पाँच कॉलेज डिक्लेयर कर दिए गए हैं कि गवर्नमेंट कॉलेज की इसमें वाईफाई की सुविधा दी जाएगी। अब बात करते हैं हम सिमगढ़ी टी गार्डन की। देखिए सिमगढ़ी टी गार्डन आज रिसेंट न्यूज़ में था और क्या है वो वो कहाँ है, border of Bageshwar and Pithoragarh district of Uttarakhand. Simgadhi tea garden जो न्यूज़ में था ये क्या था, उत्तराखंड की की दो दो डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर में ये लोकेटेड है और वो दो डिस्ट्रिक्ट है बागेश्वर और पिथौरागढ़।
ठीक है, बागेश्वर और पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में। ये टी गार्डन वहाँ के लोकल्स के लिए वर्किंग अपॉर्चुनिटीज़ देता है और जो लेडीज़ हैं उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ देता है। और जो लेडीज़ हैं वहाँ की सात सौ, सॉरी, सात हज़ार पर मंथ अर्न कर लेती हैं यहाँ की जो वुमेन्स होगी इस टी गार्डन में काम करके। कितना? Seven thousand rupees per month कमा लेती हैं। नेक्स्ट देखते हैं। देखिए जो जोशी, जोशीमठ मलारी, मलारी हाईवे अभी न्यूज़ में था और जो चाइना के बॉर्डर से कनेक्ट है। जोशीमठ मलारी हाईवे ये किससे कनेक्ट होता है? देखिए चाइना बॉर्डर से कनेक्ट होता है। देखिए एक क्वेश्चन और भी आ सकता है कि स्विट्ज़रलैंड ऑफ इंडिया, महात्मा गांधी ने स्विट्ज़रलैंड ऑफ इंडिया किसको बोला था? महात्मा गांधी ने स्विट्ज़रलैंड ऑफ इंडिया कौसानी को बोला था कि वो कौसानी क्या है, इंडिया का स्विट्ज़रलैंड है। ठीक है, महात्मा गांधी ने नाम दिया था स्विट्ज़रलैंड ऑफ इंडिया कौसानी को। किसको दिया था? कौसानी को, K A U S A N I. Next चलते हैं। देखिए उत्तराखंड, उत्तराखंड की गवर्नमेंट ने कार्टून बनाया, उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा कार्टून बनाया गया है जिसका नाम है लाठी, जो ड्रग के एडिक्शन के अगेंस्ट फाइट करेगा। जो लाठी कार्टून बनाया गया है वो कंचन जदाली के द्वारा बनाया गया है। लाठी कार्टून किसके द्वारा बनाया गया है? कंचन जदाली जी के द्वारा बनाया गया है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। देखिए एक नाग पंचमी के ओकेशन पर शेषनाग देवता टेंपल के पास एक ग्रांड फेयर ऑर्गेनाइज होता है और ये कहाँ है? ये टेंपल है कुपड़ा विलेज में है। कहाँ है ये? कुपड़ा विलेज में है। और ये टेंपल उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट के कुपड़ा विलेज में लोकेट है और यमुनोत्री धाम एरिया के पास ही ये टेंपल सिचुएटेड है। और यहाँ पे क्या होता है, हर साल एक ग्रांड फेयर ऑर्गेनाइज होता है और वो कौन से टेंपल के पास होता है? देवता टेंपल के पास होता है। ठीक है, देव शेषनाग देव टेंपल के पास होता है। और ये कहाँ है? उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में है। और देखिए ये वहाँ का बहुत फेमस टेंपल है, तो इसलिए हमने इसको देखा है। अब नेक्स्ट देखते हैं, लाल धंगा गैंडी काठा रोड कहाँ है? हरिद्वार में है। कहाँ है लाल लाल धंगा गैंडी काठा रोड? ये है हरिद्वार में। देखिए अभी ये भी न्यूज़ में थी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अप्रूवल दे दिया है लखवार प्रोजेक्ट को बिल्ड करने के लिए और उसकी जो लखवार प्रोजेक्ट है उसकी टोटल कीमत four thousand six hundred seventy three crore रुपए दिया गया है। और जो किस पे बनेगा? यमुना रिवर पे बनाया गया है। और, और सेकंड हम देखते हैं जो रिवाइज एमओयू साइन किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा और वो छः स्टेट के बीच में एमओयू साइन हुआ है किसाऊ प्रोजेक्ट के लिए, ठीक है। कितने स्टेट के बीच में हुआ है? छः स्टेट के बीच में एमओयू साइन हुआ है। किसके लिए? किसाऊ प्रोजेक्ट के लिए। और वो किस पे बनेगा? सॉन्ग रिवर के ऊपर बनेगा किसाऊ प्रोजेक्ट जो हमारा बनेगा। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। उत्तराखंड गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि वो क्या करेगी, कश्मीर केसर हरसाली वैली में उगाएगी। देखिए कि कश्मीर कश्मीर का ये, कश्मीर की में जो केसर उगती है वो क्या करेगी, उत्तराखंड में हर्षाली वैली में भी उगाया जाए, इसलिए वो क्या करेंगी, कोशिश कर रही है। और हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट ने केसर की कल्टीवेशन को प्रमोट करने के लिए हर्षाली वैली में पाँच गाँव डिसाइड भी कर लिए हैं, ठीक है। और जो हर्षाली वैली है, हाँ सॉरी हर्षिल वैली है, उसको हम मिनी स्विट्ज़रलैंड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मिनी स्विट्ज़रलैंड भी कहते हैं इसको। देखिए इससे पहले मैंने आपको बताया था कि जो महात्मा गांधी जी थे, महात्मा गांधी जी ने भी किसको कहा था मिनी स्विट्ज़रलैंड? महात्मा गांधी जी ने बोला था कौसानी को, कौसानी को कहा था कि वो मिनी स्विट्ज़रलैंड ऑफ इंडिया है। लेकिन एक्चुअल में अभी यहाँ पे उत्तराखंड गवर्नमेंट हर्षिल विले को, वैली को बोला जाता है स्विट्ज़रलैंड ऑफ इंडिया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उत्तराखंड ऋषिकेश बद्रीनाथ नेशनल हाईवे को हम एन एच फिफ्टी एट कहते हैं। देखिए ये रिसेंट न्यूज़ में था because landslide हुआ था यहाँ पे, और ये कहाँ है? चमोली डिस्ट्रिक्ट में, जिसकी वजह से ये हाईवे ब्लॉक हो गया था, लैंडस्लाइड हुआ था चमोली डिस्ट्रिक्ट में, और जिसकी वजह से क्या हुआ था, ये जो ऋषिकेश बद्रीनाथ नेशनल हाईवे ये क्या कर दिया गया था, ब्लॉक हो गया था, और ये ऋषिकेश बद्रीनाथ नेशनल हाईवे को हम एन एच फिफ्टी एट भी कहते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं। देखिए उत्तराखंड ने सेक्स रेशियो इम्प्रूव कर, उत्तराखंड की जो गवर्नमेंट है उसने सेक्स रेशियो इम्प्रूव कर लिया है और ये केरला के बराबर में आ गया है। देखिए सेक्स रेशियो की बात यहाँ पर चली थी जब नीति आयोग ने एसडीजी रिपोर्ट आई थी, जब नीति आयोग के द्वारा क्या दी गई थी, एसडीजी रिपोर्ट दी गई थी, और उसमें कहा गया था कि उत्तराखंड गवर्नमेंट का सेक्स रेशियो सबसे बेकार है पूरी कंट्री में। उसके बाद से उत्तराखंड गवर्नमेंट ने क्या करा है, वीकली मेजर्स लेकर इम्प्रूव किया है सेक्स रेशियो। अब ये नाइन सिक्सटी कितना हो गया, नाइन सिक्सटी हो, हो गया, नाइन सेवेंटी हो गया, ठीक है, नौ सौ सत्तर हो गया, और ये क्या है, केरला के बराबर हो गया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जागेश्वर धाम टेम्पल अभी न्यूज़ में था, जो कोविड नाइन्टीन की वजह से क्लोज कर दिया गया था। अब ये कब हुआ था, पंद्रह अप्रैल को ये बंद कर दिया गया था, अब खोल दिया गया ये टेम्पल। और ये टेम्पल बहुत ही फेमस है, और ये कहाँ सिचुएटेड है, अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है उत्तराखंड की। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा एक हेल्पलाइन ऐप लॉन्च किया गया, helpline app, helpline number launch किया, हेल्पलाइन लॉन्च किया गया है, जो है एल्डर लाइन। क्या नाम है उसका, एल्डर लाइन। और ये सीनियर सिटीजन को असिस्ट करने के लिए किया गया है, ठीक है, किस लिए, सीनियर सिटीजन को असिस्ट करने के लिए। और इसका नंबर है one four five six seven, ठीक है, जिसमें क्या करेंगे, जो सीनियर सिटीज़न है हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके अब कुछ भी प्रॉब्लम है, कुछ भी चीज़ उन्हें चाहिए तो बता सकते हैं। ठीक है, बट कंट्री की बात, अगर हम कंट्री की बात करें तो उत्तर प्रदेश कंट्री कंट्री का पहला स्टेट है जिसने सीनियर सिटीज़न के लिए helpline number launch helpline launch की थी। ठीक है, और लेकिन यहाँ पे क्या बात करें, अगर उत्तराखंड की बात करें कि तो वो कौन सी है, एल्डर लाइन की, और कंट्री की पहली स्टेट की बात करें तो वो है उत्तर प्रदेश है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। उत्तराखंड का स्टेट फ्रूट है काफल। क्या है? स्टेट फ्रूट काफल है। देखिए अभी न्यूज़ में था क्योंकि पिछले साल से इस बार इसका प्रोडक्शन बहुत कम हो पाया है, तो इसलिए अभी न्यूज़ में था। तो अगर क्वेश्चन आता है उत्तराखंड का स्टेट फ्रूट क्या है, वो है काफल। नेक्स्ट देखते हैं, उत्तराखंड ने दो ट्रांस वुमेन को रिकॉग्नाइज करके ऑफिशियल ट्रांस आइडेंटिटी प्रोवाइड की है, जिन एक का जिनका ना, नाम है अदिति शर्मा और दूसरी है अदिति शर्मा जो कहाँ से, उत्तरकाशी से बिलोंग करती हैं, उत्तरकाशी से बिलोंग करती हैं। और दूसरे की बात करें, दूसरी है काजल जो देहरादून से बिलोंग करती हैं। ठीक है, हमने क्या किस किस को दिया है, पहली अदिति शर्मा और दूसरी है काजल जो कहाँ से, देहरादून से बिलोंग करती है। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट, ई सुरक्षा चक्र लॉन्च किया गया है उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा, जिससे वो साइबर क्राइम को क्या कर सकते हैं, रोक सके। ठीक है, कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है, ई सुरक्षा चक्र, सॉरी ई सुरक्षा चक्र लॉन्च किया गया है उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा, जिससे वो साइबर क्राइम पे अंकुश लगा सकें। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, Uttarakhand demanded disaster management research institute. जो उत्तराखंड है उसने क्या करा है, सेंट्रल गवर्नमेंट से डिजास्टर मैनेजमेंट रिसर्च इंस्टीट्यूट की डिमांड की है। कहाँ पे, गायरसेन में, गैरसैंण में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कंट्री के first Ayurveda cancer institute open कहाँ हुआ है, हरिद्वार डिस्ट्रिक्ट में हुआ है। ठीक है, कहाँ खोला जाएगा, फिर हरिद्वार डिस्ट्रिक्ट में खोला जाएगा आयुर्वेद कैंसर इंस्टीट्यूट। और अगर बात करें international institute of Ayurveda research की बात करें तो वो कहाँ सेटअप होगा, पौड़ी में होगा, पौड़ी गढ़वाल में होगा। ठीक है, देखिए जो इम्पोर्टेंट थे मैंने आपको पढ़ा दिया है, दिखा अगर आपको देखिए उत्तराखंड में जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स थे करंट अफेयर्स के, वो मैंने कोशिश करी है कि उनको सबको कवर करूँ और डेली मैं आपके लिए एक करंट अफेयर्स की वीडियो लेके आऊँगी, तो प्लीज़ इसको ज़रूर देखिएगा, ये आपको बहुत हेल्पफुल रहेगी एपीओ के एग्ज़ाम में। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप ऊपर दिए गए नंबर पे कॉल कर लीजिए हमारे चैनल पे। और अब टा, ये टारगेट फॉर IQ का हमने ऊपर नंबर दे दिया है, तो आप इस पर कॉल करके क्वेरी कर सकते हैं। और हमारा पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो इसी नंबर पे आप कॉल करिएगा। और हमारा जो पेड ग्रुप है हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। ठीक है, तो प्लीज़ अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और अगर कोई ओपिनियन है तो ओपिनियन भी दीजिएगा। Thank you so much.